Snapdragon खत्म हो जाएगी, MediaTek खत्म हो जाएगी, यानी कि दुनिया की दो सबसे बड़ी कंपनियां क्या खत्म हो सकती है। ऑलरेडी MediaTek दुनिया में नंबर वन है, सबसे ज्यादा processor MediaTek बनाती है और मोबाइल Phone से ज्यादा टीवी, आईओटी डिवाइसेस के processor बनाती है। Snapdragon का नाम आप सब लोग जानते होंगे क्योंकि Snapdragon दुनिया में काफी ज्यादा पॉपुलर है और बहुत सारे जो processor है मोबाइल Phone के अंदर बनाती है और प्रीमियम कैटेगरी के अंदर फाइव जी के अंदर काफी ज्यादा कमाल करती है। लेकिन क्या दोनों कंपनियों को यहाँ पे कोई नुकसान है? वेल, हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि आज के समय दुनिया की हर एक कंपनी यहाँ पे अपने खुद के processor बनाने पे काम कर रही है। जैसे की बात करें एप्पल की, Samsung की, और सबसे बड़ा खतरा तो चाइनीज कंपनी से, क्योंकि जितनी भी चाइनीज कंपनी है ना बड़ी बड़ी, BBK Group से लेके Xiaomi Group तक बात कर ले, कहीं ना कहीं खुद के processor बना रही है। तो आखिर क्या खतरा होने वाला है इसके साथ, चलिए आज इस वीडियो के अंदर बात करते हैं। अब जैसा कि आप लोग को पता है, यहां पर जो एप्पल है वो अपना खुद का बायोनिक processor यहां पर बनाती है, लेकिन देखा है तो कभी भी एप्पल ने MediaTek और Snapdragon के ऊपर इतना ज्यादा रिलाई कभी नहीं किया। एक बात बताऊं आपको, ज्यादा से ज्यादा जो एप्पल है वो Snapdragon का सिर्फ मॉडेम यहाँ पे यूज करती है, लेकिन जितनी भी दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी Smartphone कंपनीज है वो आज के समय में कहीं ना कहीं खुद का जो processor होती है वो यहाँ पे डेवलप कर रही है। जैसे कि बात करें Samsung की, हालांकि Samsung के Exynos की कहानी इतनी अच्छी नहीं थी, और करंट में बात करें तो अब वो अपने Samsung के एस ट्वेंटी थ्री और जो अपकमिंग फोल्ड फ्लिप जितने भी आएंगे सबके अंदर वो Snapdragon processor ही यूज करेंगे। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि उन्होंने Exynos का साथ पूरी तरीके से छोड़ दिया, Exynos वाले Phone भी लाते रहेंगे। और तो फ्यूचर की कहानी और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहां पर Samsung ये कोशिश कर रहा है कि कैसे वो अपने processor को और बेटर बना सकता है और आने वाले समय में एप्पल और Snapdragon को कॉम्पीट कर सकता है। और एक राज की बात बताऊं मैं आप लोगों को, यहां पे Samsung ने हायर किया कुछ एप्पल के इंजीनियर्स को जिन्होंने एप्पल सिलिकॉन को यहां पे डेवलप किया था, और वो टैलेंट अपनी कंपनी के अंदर ला रहा है। और अभी के समय सोच रहे हैं कि चलो हम एक या दो साल का गैप लेते हैं जिसके अंदर हम कोई flagship processor नहीं निकालेंगे, लेकिन 2025 2026 में एक बड़ा कमबैक करेंगे जिसके अंदर हमारा जो processor होगा ना वो Snapdragon, MediaTek, एप्पल की जो बायोनिक processor होते हैं ना उनसे कहीं ना कहीं यहां पे कंपीट करेगा। यार ये है एक Samsung की कहानी, वो इस लेवल पे काम कर रहे हैं कि अब उन्हें शायद यहां पे जरूरत ही ना पड़े। लेकिन Samsung का आपको पता है कि वो इकलौती कंपनी नहीं है, इसके अलावा दूसरी काफी सारी कंपनीज में है, और Samsung के अलावा जितनी भी बड़ी कंपनीज है Smartphone मार्केट में ज्यादातर चाइनीज है। तो आखिर चाइनीज कंपनी का यहां पे क्या खेल चल रहा है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। वेल, मेरा आप लोगों से एक सवाल है, क्या आप लोग किसी भी चाइनीज कंपनी का नाम जानते हो processor मार्केट के अंदर? वेल, अगर गेस कर सकते हो नीचे मेरे को कमेंट में बता देना। लेकिन यहां पर मैं एक ऐसा नाम लेने वाला हूं जिसको आप डेफिनेटली जानते होगे, और वो है हाई सिलिकॉन। क्या आप लोगों को मालूम है कि हाई सिलिकॉन एक हुआवेई कंपनी थी और इसने किरण नाम के processor बनाए थे? मतलब ये बात तो आप लोग को डेफिनेटली पता होगी, लेकिन ये जो processor थे वो बहुत ही ज्यादा एडवांस हुआ करते थे।
यहां तक कि इनकी परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी थी और हुआवे और हाई सिलिकॉन किरिन यार ये सब मिलके इतनी तेजी से आगे बढ़ रहे थे। आप मेरी बात मान के रखिए कि 2019 में अगर यूएस वाले इसके ऊपर बैन नहीं लगाते ना, डेफिनेटली ये आज के समय में दुनिया की नंबर वन कंपनी होता। मतलब हुआवे एक ऐसी कंपनी बन गया रहा था जो एप्पल और Samsung को यहां पर टक्कर दे रही थी, मतलब टॉप थ्री में तो आता था, नंबर टू नंबर वन की पोजीशन के लिए काम कर रहा था और वो चीज अचीव हो सकती थी। लेकिन बात की जाए तो processor की डेवलपमेंट में भी बहुत ज्यादा हाथ था, जैसे कि दुनिया का पहला फाइव एन एम टेक्नोलॉजी पे बना एक फाइव जी processor भी उन्होंने यहां पे बनाया था। यहां तक कि फाइव जी के सबसे ज्यादा पेटेंट भी हुआवे के पास है। आज के समय वो सिक्स जी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं और वो इतना ज्यादा काम कर रहे थे कि उन्होंने एक मॉडल प्रूफ करके दिखा दिया कि एक कंपनी बिना किसी की मदद के अपना खुद का processor बना सकती है और दिखा सकती है। ये शोकेस उन्होंने किया था। और यही से देखा तो इंस्पिरेशन आपकी Xiaomi और पूरे BBK Group ने ली। जिसकी बात करें तो एक जमाने में Xiaomi ने अपना सर्ज एस वन processor निकाला था। लेटेस्ट में बात करें तो Xiaomi अपना एक पी वन processor निकालती है जो यहाँ पे चार्जिंग के अंदर काम आता है। यहाँ पे ओप्पो की बात करें तो वो अपना मैरी सिलिकॉन processor निकालते हैं जो इमेज प्रोसेसिंग के लिए काम में आता है और ऑडियो वगैरह के लिए उन्होंने यहाँ पे काम में लिया है। यहाँ तक कि वीवो वाले अपनी वी टू चिप बनाते हैं, क्योंकि अभी उन्हें पता है कि जो processor है उसे बना पाना यहाँ पे काफी ज्यादा डिफिकल्ट है और अगर एक अच्छा processor बनाना है तो उसे बनाने में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा और उसके अंदर आर एन डी होगी और टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा लगेगी। और उन्हें पता है कि मार्केट अभी यहाँ पे रेडी नहीं है, इसलिए उन्होंने यहाँ पर सोचा कि अभी हम इमेज processor बनाते हैं, कुछ दूसरे टाइप की चिप्स बनाते हैं और फिर धीरे धीरे हम खुद के बनाए हुए processor पे कूदेंगे। लेकिन कुछ चाइनीज कंपनी यूनिसोक जो कि आज के समय अपने खुद के processors यहाँ पे डेवलप कर रही है, और इसके बाद की कहानी तो और भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। जैसे की बात करें तो चाइना इस समय processor बनाने पे बहुत ज्यादा ध्यान दे रहा है। कुछ एग्जांपल्स लूं, जैसे की बात करें चाइना की जो सबसे बड़ी कंपनी चिप बनाने वो है एस एम आई सी, वो ऑलरेडी फिफ्थ लार्जेस्ट चिप बनाने वाली कंपनी हो जाती है। लेकिन मेन बात है कि चाइना वाले ये चाहते हैं कि जितने भी processor होते हैं वो उनके यहाँ ही बने और सारी आर एन डी भी वही हो, फैब्रिकेशंस वगैरह भी वही हो, और इसी के चलते वो 143 बिलियन डॉलर भी इन्वेस्ट कर रहे हैं अपनी चाइनीज मैन्युफैक्चरिंग के अंदर और चिप बनाने वाली कंपनीज वगैरह के अंदर। और इन सब के चलते यूएस वालों ने यहाँ पे बैन वगैरह भी लगाया था ताकि यूएस की जो टेक्नोलॉजी वो चाइना के अंदर नहीं जाए। यहां तक कि जो चिप बनाने के अंदर जो मशीनें होती है उन पर भी रोक लगाई गई थी कि ये जो मशीनें रहती है वहां सप्लाई ना करें, क्योंकि डेफिनेटली इनका यूज और मिसयूज कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। लेकिन यहां पर एक बात यहां पर आपको बता देना चाहता हूं, वो ये है कि एग्जैक्टली में चाइना के अंदर यहाँ पे जो processors होते हैं वो सिर्फ मोबाइल Phone को ही ध्यान में रख के नहीं बनाए जा रहे, यानी कि सिर्फ मोबाइल Phone के ऑल्टरनेटिव्स ही चाइनीज कंपनीज नहीं बना रही। यहाँ पे हर एक डिपार्टमेंट में चाइनीज कंपनीज अपने क्लोन्स क्रिएट कर रही है। एग्जांपल बात करें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चलाने के लिए बहुत एडवांस processor की जरूरत है, वो लोग यहाँ पे बना रहे हैं। और यहां तक की बात करें इंटेल और एएमडी को भी यहाँ पे खतरा है। जैसे की बात करें यहाँ पे इंटेल और एएमडी के ऑल्टरनेटिव processor, एक चाइनीज लुंगसन नाम की चिप आने वाले 2023 में बोला गया है कि में जो AMD और इंटेल के processor थे ना, उनको यहाँ पे मैच करेगी। तो डेफिनेटली यहाँ पे MediaTek Snapdragon की बात तो अलग हो जाती। यहाँ पर जो पीसी इंडस्ट्री होती है वहां पर भी आपको डिफरेंट टाइप के processor आपको देखने को मिलेंगे। तो यार आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि एग्जैक्टली यहाँ पे किस तेजी से यहाँ पे काम हो रहा है और किस तेजी से जो चाइना है और चाइनीज कंपनीज है वो अपने खुद के processor यहाँ पे बनाने में लगी हैं। लेकिन अब एक सवाल आता है कि आखिर वो अपने खुद के processor यहाँ पे क्यों बनाना चाहती हैं। देखो जो बड़ी बड़ी कंपनीज चाहती है कि इनकी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो कम से कम रहे और चिप बनाने का खर्चा कम से कम रहे। डेफिनेटली Snapdragon या MediaTek के ऊपर जाएंगे तो उन्हें ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा, लेकिन अगर खुद का processor इन हाउस डिजाइन करेंगे तो डेफिनेटली खुद का processor बनाने का खर्चा भी कम आएगा और यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी कि वो अपने दूसरे प्रोडक्ट्स में भी अलग अलग चीजें यूज कर सकते हैं, उसी चीज का यूज करके कोई दूसरा processor बना सकते हैं। तो इस तरीके से काम हो सकता है। इसके साथ ही हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस बेटर किया जा सकता है, यानी कि प्रॉपर ऑप्टिमाइजेशन, जैसा हमने इससे पहले एप्पल के आईफोन के साथ देखा, ये चीज पॉसिबल हो सकती है। और कंपनियां जो है वो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से processor को डेवलप कर सकती है, डिजाइन कर सकती है, जैसे उन्हें कोई पर्टिकुलर फीचर यहाँ पे प्रोवाइड करना है तो यार ये भी एक चीज रहेगी इधर। और ऊपर से जो एंड टू एंड जो यूजर एक्सपीरियंस होता है चिप बनाने का, वो भी यहाँ पे कंट्रोल किया जा सकता है, यानी कि उन्हें यहाँ पे किसी दूसरी कंपनी के ऊपर रिलाई करने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसा वो एक्सपीरियंस खुद डिजाइन कर रही ना, वैसा का वैसा वो अपने यूजर्स को यहाँ पे प्रोवाइड कर सकती है। और तो और एक बात यहाँ पर भी ऐड कर सकता हूँ कि अपना खुद का एक कनेक्टेड इकोसिस्टम भी बना सकती है। हालांकि बात की जाए तो अभी काफी ज्यादा अर्ली फेज के अंदर है, कोई भी कंपनी एकदम से यहाँ पे खुद के बनाए हुए processor को एकदम से नहीं निकालेगी, लेकिन इवेंचुअली ये चीज होगी आने वाले एक से दो साल के अंदर। देखो कंपनी अभी क्या कर रही है कि ऐसे processor उन चीजों पे काम कर रही है जिन्हें बनाना आसान है, जैसे आईएसपी बनाना या चार्जिंग के लिए कोई चिप बनाना या कोई स्पेशल कस्टमाइज टैग बनाना। लेकिन धीरे धीरे कंपनीज इससे इवॉल्व करेंगे और अपने खुद के processors भी मार्केट के अंदर निकालेंगे, क्योंकि वो अभी नहीं चाहती कि Snapdragon MediaTek के ऊपर कंप्लीट उनकी रिलायंस रहे, क्योंकि उन्हें पता है कि फ्यूचर में अगर कुछ बैन जैसी चीज भी अगर लगती है तो उनके पास इतनी टेक्नोलॉजी, इतना सब कुछ होना चाहिए जिससे आगे चल के सर्वाइव कर सके। ये जो processors होंगे ऐसे नहीं कि एकदम सबको इंडिया ग्लोबल मार्केट में आ जाएंगे, ये सारी चीजें पहले चाइनीज मार्केट के अंदर आएंगी, वहां पे ट्रायल टेस्टिंग होगी और एक बार जब कोई चीज यहाँ पे प्रूफ हो जाएगी इसे वो दूसरे मार्केट में ले जाएंगे। क्योंकि डेफिनेटली उन्होंने Huawei की सक्सेस से देखा था कि कैसे वो खुद के बनाए हुए processor को ले गए और वहां पर लोगों को अगर android का एक्सपीरियंस मिल रहा है और अगर एक अच्छा processor उन्होंने डिलीवर कर दिया। इवन ये भी बात बता सकता हूं मैं आप लोगों को कि यहाँ पे android जो रहता है ना उसका ऑल्टरनेटिव भी तैयार करने की कोशिश की गई थी, लेकिन डेफिनेटली android को ऑल्टरनेटिव यहाँ पे क्रिएट नहीं किया जा सकता क्योंकि वैसे एप्लीकेशन सपोर्ट ये लोग यहाँ पे नहीं ला सकते। लेकिन जिस चीज का ऑल्टरनेटिव यहाँ पे लोग क्रिएट कर सकते हैं वो है यहाँ पे processor, जो कि काफी ज्यादा बड़ी बात हो जाती है। और एक बात बता सकता हूँ, दुनिया की जितनी बड़ी बड़ी टॉप कंपनीज होंगी ना Smartphone के अंदर, वो कहीं ना कहीं खुद के processor डेवलप करेंगी। एप्पल तो यहाँ पे डेवलप कर रहा है, Samsung भी कर रहा है, कहीं ना कहीं यहाँ पे Xiaomi है, पूरा BBK Group लगा हुआ है और इन सब के कारण जो मार्केट है वो काफी बड़ा हो जाता है। इवन मैं तो ये बोल सकता हूँ कि हो सकता है फ्यूचर में इन्फिनिक्स, टेक्नो जैसी कंपनीज भी अपने खुद के ऐसे processors वगैरह डेवलप करें। अगर इस टाइप की न्यूज भी अगर आपको सुनने को मिले ना तो ज्यादा चौंकेगा नहीं, क्योंकि इस टाइप की चीजें सच में यहाँ पे हो सकती है। बाद में क्या लगता है आप लोगों को कि इस टाइप के processor आके सच में Snapdragon, MediaTek या इन सब का मार्केट यहाँ पे खा पाएंगे कि नहीं खा पाएंगे? ये बात आप मुझे नीचे कमेंट बता सकते हैं। Thank you देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.